हेलो दोस्तों, UTTARAKHAND की पाठशाला में आपका स्वागत है। तो देखिए दोस्तों, हमारे इस चैनल UTTARAKHAND की पाठशाला पर हम देख रहे थे उत्तराखंड की एक सीरीज UTTARAKHAND GYAN KOSH नाम से, जहां पर हम डी डी शर्मा जी की पुस्तक UTTARAKHAND GYAN KOSH का क्रमबद्ध एवं सूक्ष्म अध्ययन कर रहे थे। देखिए उत्तराखंड के सभी एग्जामों में यहाँ से बहुत बार क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, बहुत डीप क्वेश्चन यहाँ से देखने को मिलते हैं जो कि निर्धारित करते हैं हमारी रैंक को। तो देखिए इससे पहले हमने देखा कई भागों में अ से लेकर प वर्ण तक के शब्दों को या वर्णों को। आज हम देखेंगे फ और ब वर्ण के कुछ शब्दों को। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना भाग UTTARAKHAND GYAN KOSH फ और ब वर्ण। आज का हमारा जो पहला शब्द है वो है फ से फटक शिला। देखिए फटक शिला की बात करें तो ये जो स्थान है या ये जो शिला है ये चंपावत ज़िले में स्थित है। चंपावत ज़िले में क्या है कि व्यानधुरा नामक एक स्थान पर एक शिला है। इस शिला को ही फटक शिला कहा जाता है और यहाँ पर विजयदशमी को एक बहुत विशाल मेला लगता है। फटक शिला की हम बात करें तो इस शिला को एड़ी देवता को समर्पित माना जाता है। जो वन देवता होते हैं, एड़ी देवता कुमाऊं में बहुत प्रसिद्ध हैं। तो इन्हीं से समर्पित, इन्हीं को मतलब इन्हीं का रूप माना गया है फटक शिला को, या इन्हीं से जोड़ा गया है फटक शिला को। जो ये एग्जैक्ट लोकेशन है वो है धुना घाट के निकट एक लोकेशन है धुना घाट, वहाँ के उसके समीप ये फटक शिला नामक स्थान स्थित है। अगला शब्द है फड़का नौली। देखिए फड़का नौली अल्मोड़ा में स्थित है और एक शैल चित्रों के लिए प्रसिद्ध एक स्थान है। यहाँ पर शैल चित्र हमें प्राप्त हुए हैं। यहाँ पर देखा क्या गया है कि पंक्तिरत चार मानवों को खड़े में मतलब चित्रित किया गया है और नृत्यरत मानवों को भी अनेक मतलब अनेक मानवों को जो नृत्य कर रहे हैं उनको भी चित्रित किया गया है। तो ये फड़का नौली जो स्थित है ये अल्मोड़ा में है। देखिए फड़का नौली और पेटसाल ये दो जगहें हैं जिनकी खोज यशोधर मठपाल ने की थी। अगला शब्द है फड़बासा। फड़बासा की बात करें तो जौनसार बावर, रवाई, जौनपुर जो ये लगभग लगभग एक ही सांस्कृतिक परंपरा वाले क्षेत्र हैं। यहाँ का एक दैवीय न्याय प्रथा है। होता क्या है यहाँ पर, अगर किसी दो व्यक्तियों के बीच झगड़ा हो जाता है या एक व्यक्ति का दूसरे के प्रति अन्याय हो जाता है तो न्याय करने के लिए क्या किया जाता है कि पंचायत के सामने एक दीपक जलाया जाता है और जो व्यक्ति जिसने अन्याय किया होता है उसे कुछ दूरी पर खड़े रहकर उसे फूंकने के लिए कहा जाता है। अगर कि वो उसे बुझा पाया तो वो निर्दोष साबित हो जाएगा और अगर नहीं बुझा पाया तो उसे उचित सज़ा दी जाएगी। ऐसा एक न्याय विधान था फड़वासा जो था जौनसार बावर, रवाई, जौनपुर, जो ये इलाका पूरा आपस में मिलता है देहरादून, उत्तरकाशी और टिहरी जिले का। अगला शब्द है फतेह पर्वत। देखिए फतेह पर्वत की बात करें तो उत्तरकाशी में स्थित एक पर्वत है फतेह पर्वत। रवाई क्षेत्र से ये टच करता है। रवाई और इसके अगल बगल के क्षेत्र में बहुत लंबे क्षेत्र में फैला हुआ ये एक पर्वत है। देखिए इसका नाम फतेह पर्वत इसलिए पड़ा क्योंकि पहले ये हिमाचल की किसी रियासत के या बुशहर जो रियासत थी उसके अंतर्गत आता था, लेकिन फतेह शाह ने यहाँ पर आक्रमण कर इसे विजित किया था, इसलिए इस पर्वत का या इस पहाड़ का नाम फतेह पर्वत पड़ा।
अगला शब्द है फफरोला। फफरोला की बात करें तो एक भोज्य व्यंजन है गढ़वाल का। कैसा भोज्य व्यंजन है तो जो आपने देखा होगा मीठा रोट जो बनता है गढ़वाल में, एक मतलब तेल लगाकर और रोटी पर तेल लगाकर और उसे गुड़ के आटे में भिगोकर जब बनाया जाता है तो वही होता है फफरोला। अगला शब्द है फलदाकोट। देखिए फलदाकोट जो इस स्थान है ये कुमाऊं का एक सामंत शाही पहाड़ी राज्य हुआ करता था फलदाकोट। अल्मोड़ा और नैनीताल की सीमाओं पर ये कहीं देखने को मिलता है। और जो यहाँ पर जाति शासन करती थी वो थी खाती। खाती वीरों का किला था ये फलदाकोट में, आज भी ये स्थान देखने को मिलता है, लेकिन अब यहाँ पर खाती लोग निवास नहीं करते हैं। अगला शब्द है फलसीमा। देखिए फलसीमा की बात करें तो ये भी एक प्रागैतिहासिक या पुरातात्विक स्थल है, अल्मोड़ा में स्थित है फलसीमा। अगला शब्द है फाना। देखिए फाना की बात करें तो उत्तराखंड में एक भोज्य भोज्य है और अर्धतरल भोज्य ये है, मतलब अर्धतरल, इसमें पानी की मात्रा भी होती है। उस तरह का एक भोज्य व्यंजन है जिसमें जो काला भट्ट होता है जिसे हम सोयाबीन कहते हैं उसको पीसकर और चावल के पीसकर बनाया जाता है इसे फाना, जो इसे हम कहते हैं फाना। अगला शब्द है फिकवाल प्रथा। देखिए फिकवाल या फिकवाल प्रथा की हम बात करें तो सेमुखेम जो हमारा प्रसिद्ध नाग देवता का मंदिर है सेमुखेम टिहरी में, वहाँ के ब्राह्मणों की एक परंपरा है। परंपरा में होता क्या है कि वहाँ के ब्राह्मण क्या करते हैं, जगह जगह जाकर लोगों का हाथ देखते हैं और हाथ देखने के बाद उनसे कुछ भेंट प्राप्त करते हैं या उनका भविष्य देखकर उनसे कुछ भेंट प्राप्त करते हैं। इस भेंट को क्या करते हैं कि वो लास्ट में एक दिन इस भेंट को सभी पूरी जो भेंट होती है उसे सेमुखेम को चढ़ा देते हैं। तो इसी जो, जो यही जो प्रथा है उसी को हम कहते हैं फिकवाल प्रथा या फिकवाल परंपरा। अगला जो शब्द है वो है फेणा कमल। देखिए फेणा कमल की बात करें तो ब्रह्म कमल की एक प्रजाति है फेणा कमल। ज़्यादा लोग इससे परिचित नहीं होते हैं क्योंकि इससे परिचित जो ये बहुत ऊंचाई पर होता है और जो हमारे चरवाहे होते हैं वही भेड़ पालक या होते हैं वही इनसे ज़्यादा परिचित होते हैं। अगला शब्द है फेणीनाग। देखिए नाकुरी बागेश्वर में स्थित है फेणीनाग का मंदिर, एक जगह है यहाँ पर फेणीनाग। अगला शब्द है फेराबात। फेराबात की बात करें तो मध्यकालीन कुमाऊं का एक कर था फेराबाद, यहाँ पर पद हो गया है लेकिन एक कर था फेराबात। किया क्या जाता था कि जब भी कोई राज्य कर्मचारी दौरे पर जाता था, मतलब किसी गांव में दौरों पर जाता था, तो उस समय के लिए ये कर लिया जाता था, उसके मतलब खाने पीने के लिए या उसकी व्यवस्था के लिए ही ये कर लिया जाता था। तो ये था फेराबात। अगला जो हमारा शब्द है वो है ब शब्द। ब शब्द का यहाँ पर एक ब वर्ण का एक शब्द आ चुका है यहाँ पर। तो देखिए जो पहला शब्द है वो है बगड़। बगड़ की बात करें तो नदियों का जो तटीय क्षेत्र होता है उसे बगड़ कहा जाता है कुमाऊनी या गढ़वाली में। जो नदियों का तटीय क्षेत्र रेतीली भूमि जहाँ पर होती है, कहीं पर अब कृषि भी होती है, हल्की फुल्की कृषि भी उन रेतीली क्षेत्रों में होती है, क्योंकि अब नदी ज़्यादा नीचे जा चुकी होती है तो वहाँ पर ज़मीन बन जाती है, मिट्टी आ जाती है, तो वो है बगड़। अगला शब्द है बगवाल। देखिए बगवाल शब्द का जो बहुत ज़्यादा प्रयोग किया गया है वो कुमाऊनी भाषा में किया गया है और इसका जो प्रयोग हुआ है वो पाषाण वर्षा के लिए हुआ है। पाषाण वर्षा अर्थात पत्थरों की वर्षा। होता क्या था कि मध्यकालीन कुमाऊं या प्राचीन कुमाऊं में सेनाओं के लिए एक युद्धाभ्यास करने के लिए पत्थर फेंकने का एक युद्धाभ्यास होता था, क्योंकि पहाड़ी सेनाएं पत्थर फेंकने में बहुत माहिर होती थी, क्योंकि ऊंची ऊंची चोटियों से पत्थर फेंक कर शत्रु की सेना को पीछे धकेला जाता था। तो इसी के लिए लगातार ये मतलब इसी के इसी की प्रैक्टिस के लिए उत्सव लगातार हो किए जाते थे उत्तराखंड में, कई क्षेत्रों में, कुमाऊं में। तो इसी को कहा जाता है बगवाल। आज भी बहुत सारी बगवालें हमें देखने को मिलती हैं, जहाँ जो कई सारी तो नहीं, लेकिन एक जो प्रसिद्ध बगवाल है देवी दुर्गा की बगवाल, वो इसी का एक उदाहरण है। अगला शब्द है बगवाली चौड़। देखिए ये स्थान चंपावत में स्थित है और बगवाली चौड़ इसका नाम से पता चलता है क्योंकि यहाँ पर भी एक प्रसिद्ध बगवाल खेली जाती थी या पत्थर वर्षा खेली जाती थी। अगला जो शब्द है वो है बगवाली पोखर। बगवाली पोखर की बात करें तो अल्मोड़ा में स्थित है बगवाली पोखर नामक स्थान। यहाँ पर भी बगवाल ही खेली जाती थी या मतलब पाषाण वर्षा ही खेली जाती थी। अगला शब्द है बधाणगढ़ी। बधाणगढ़ी की बात करें तो चमोली में एक ऐतिहासिक स्थल है बधाणगढ़ी, ग्वालदम के पास। ये कुमाऊं, ग्वालदम से आठ किलोमीटर के समीप ये कुमाऊं और गढ़वाल की सीमा पर स्थित एक गढ़ है बधाणगढ़ी। अगला शब्द है बधानी ताल। देखिए बधानी ताल की बात करें तो रुद्रप्रयाग में स्थित है बधानी ताल। रंग बिरंगी तितलियों के लिए प्रसिद्ध, तितलियों नहीं मछलियों के लिए प्रसिद्ध है ये ताल। अगला शब्द है बमन सुयाल। बमन सुयाल की बात करें तो अल्मोड़ा में सोलह देवालयों का एक पुंज है बमन सुयाल। यहाँ पर त्रिनेत्र त्रिनेत्रेश्वर देवालय जो पांच मंदिरों का समूह है बहुत फेमस है और यहाँ पर कुल सोलह देवालयों का एक समूह है। अगला शब्द है बयाला। बयाला की बात करें तो यह भी एक मंदिर समूह है और अल्मोड़ा में स्थित एक मंदिर समूह है बयाला। अगला शब्द है भरत। भरत की बात करें तो भरत एक आनुष्ठानिक कर्तव्य है। अगला शब्द देखेंगे बल्दिया एगास। देखिए बल्दिया एगास की अगर हम बात करें तो हरिबोधनी एकादशी के दिन, मतलब दीपावली से जो छोटी दीपावली होती है हमारी, दीपावली से एक दिन पहले वाली, एक दिन तो लक्ष्मी पूजन होता है, उसके उससे पहले वाले दिन जो बल्दिया एगास होती है उसमें आपने देखा होगा कि गढ़वाल कुमाऊं के क्षेत्रों में बैलों की या गाय बैलों की पूजा होती है, उन्हें अच्छा खाना खिलाया जाता है, उन्हें उनके गले में मालाएं डाली जाती है। तो इसीलिए इस एगास को एगास को बल्दिया एगास कहा जाता है। अगला शब्द है बागा भूत। बागा भूत की बात करें तो थारू समाज का एक पूजित प्रेत आत्मा है बागा भूत।
अगला शब्द है, अगला शब्द है बाजदार। बाजदार की बात करें तो देखिए पहले क्या होता था कि राजा लोग, राजा महाराजा लोग बाज पक्षियों का आखेट करने, शिकार करने के शौकीन होते थे या जंगल में शिकार करने के शौकीन होते थे, तो वो सुलभता के लिए उन जानवरों को पाल लेते थे अपने शौकों को पूरे करने के लिए। तो इसी प्रकार बाजों को रखने व प्रशिक्षित करने वाला जो अधिकारी होता था उसे हम बाजदार कहते थे। अगला शब्द है बांटा। बांटा की बात करें तो जौनपुर की एक सामाजिक प्रथा है बांटा। होता क्या है इसमें कि जो पैतृक या मातृक संपत्ति होती है उस पर महिलाओं का अधिकार माना जाता है। इसी का प्रतीक है बांटा का। बांटा का जो अर्थ भी स्थानीय भाषा में होता है वो होता है हिस्सा। तो देखिए विवाह उपरांत कन्या को दिए जो भाग होता है या हिस्सा होता है संपत्ति का, वही होता है बांटा। यहाँ से प्रश्न पूछे जाने की संभावनाएं बहुत बार होती है। अगला शब्द है बाड़ी। बाड़ी की बात करें तो उत्तराखंड का एक भोज्य व्यंजन है, हलवे के समान बनता है, लेकिन इसमें जो आटा प्रयुक्त होता है वो मंडवे का आटा प्रयुक्त होता है। और ये उन लोगों का पहले पहले जो जब लोग गरीबी में जीते थे या गरीब लोग होते थे तो उनके लिए ये व्यंजन सुलभ था, ज़्यादा आसान था इसे बनाना, तो ये गरीबों का ही व्यंजन इसे माना जाता था। अगला शब्द है बाढ़ वाला। तो देखिए बाढ़, यहाँ पर बाढ़ वाला होना चाहिए था, ये बाढ़वाल हो गया। तो बाढ़ वाला की अगर हम बात करें तो कालसी के समीप यमुना के बाएं तट पर स्थित यह स्थान है बाढ़ वाला। अब इसको जगतग्राम नाम से भी जाना जाता है क्योंकि जो इसका भूस्वामी था उसके नाम पर इसका नाम जगतग्राम पड़ा। उन्नीस सौ तिरपन चौवन में क्या हुआ कि जब ये इनका जो जो ये जगत नाम से, जो ये जगत स्वामी जो नाम से इसका मालिक था, वो यहाँ पर खेती करना चाहते थे, लेकिन यहाँ पर ईंटें उन्हें बरामद हुई। तो उन्होंने पुरातत्व विभाग से जब पता किया तो पता चला कि यहाँ पर एक अश्वमेध यज्ञ हुआ था और ये जो यज्ञ किया था ये किया था युग युगशैल नाम के वार्षगण्य वंश जो था, वार्षगण्य जो वंश था वहाँ के उसका राजा था सीलवर्मन। सीलवर्मन का ये चौथा अश्वमेध यज्ञ यहाँ पर हो रहा था। ये था कालसी के बाएं तट पर, ठीक अशोक अभिलेख के सामने बाएं तट पर। अगला शब्द है बांध देना। बांध देना या बांध देना गढ़वाल में एक सांस्कृतिक वैवाहिक अनुष्ठान है। होता क्या है कि हल्दी लगाना या हल्दी चढ़ाना, जब वधू, जब मतलब लड़का या लड़की जिसका भी विवाह होता है उसको हल्दी जब सुबह लगाई जाती है उसे कहते हैं बांध देना। अगला शब्द है बादी। देखिए बादी गढ़वाल की एक गायन वादन करने वाली एक पेशेवर जाति हुआ करती थी। अब तो इसका बहुत ज़्यादा मतलब ये कम हो गई है, अब इनका जो पेशा था वो ख़त्म हो चुका है। लेकिन पहले ये कुछ भी कार्य न कर कर सिर्फ गाने और गाने बजाने की कला और नाचने की कला के द्वारा ही लोगों से लोगों का मनोरंजन करते थे और उनसे ही अन्न ग्रहण करते थे। तो बादी जो थी इसको इनको हिमालय के गंधर्व कहा जाता था, क्योंकि ये अपनी जो गोत्र है इसे गंधर्व गोत्र का मानते थे, तो इन्हें हिमालय का गंधर्व कहा जाता था। तो किस जाति को हिमालय का गंधर्व कहा जाता था? तो वो जनजाति या जो वो सॉरी वो जाति है बादी। लेकिन अब ये धीरे धीरे इन्होंने अपना कार्य छोड़ दिया है।
अगला शब्द है बानणी देवी। देखिए बानणी देवी या इसे वृंदा भी कहा जाता है। जो वृंदा देवी जो इनका मंदिर है वो है अल्मोड़ा में। अगला शब्द है बाला सुंदरी। देखिए सभी परिचित है बाला सुंदरी अर्थात चैती देवी का मंदिर आज जो स्थित है मंदिर यह है काशीपुर में और चैत्र नवरात्रों में यहाँ पर विशाल मेले का आयोजन किया जाता है। उधम सिंह नगर में स्थित ये है। अगला शब्द है बाकुल। देखिए बाखुल की बात करें तो एक वस्त्र है, मेष पालकों या मेष चालकों का एक वास्कट की तरह ये होता है, भेड़ बकरियों की ऊन से बनता है। ये वाटरप्रूफ की तरह भी कार्य करता है। इसे इतना बनाने में इतना मेहनत लगती है कि इसे ये वाटरप्रूफ भी बन जाता है और ये गर्मी भी प्रदान करता है। और अंतिम शब्द जो आज का है वो है बालेश्वर। बालेश्वर की बात करें तो चंपावत के मध्य में स्थित ये देवालय स्थित है। कई भागों में ये बना हुआ है, इस पर कई सारे ताम्रपत्र से संबंधित प्राप्त हुए हैं, इस पर अभिलेख प्राप्त हुए हैं। अगर इस पर मिले या ताम्रपत्रों और अभिलेखों की बात करें तो जो कत्यूरी शासक देसर देव है उसका ताम्रपत्र या अभिलेख यहाँ से प्राप्त हुआ है। क्रांचल देव जो नेपाल से आए थे बारह सौ तेईस का इनका लेख यहाँ से मिला है। बात करें ज्ञानचंद की तो चौदह सौ दस का ज्ञानचंद का लेख यहाँ से मिला है। बात करें अगर चंद शासक उद्यान चंद की तो उद्यान चंद का चौदह सौ तेईस का लेख यहाँ से प्राप्त हुआ है। विक्रम चंद का भी यहाँ से एक लेख, सॉरी रुद्रचंद का भी यहाँ से एक लेख प्राप्त हुआ है जिसमें उन्होंने मंदिर को गूंठ भूमि दान दी है मंदिर के रख रखाव के लिए। और विक्रम चंद चौदह सौ तेईस का, सॉरी विक्रम चंद का लेख भी यहाँ से प्राप्त हुआ है। तो कुल मिला के यहाँ से देसठ देव, कत्यूरी शासक, क्रांचल देव, ज्ञानचंद, उद्यान चंद, रुद्रचंद और विक्रमचंद, इतने शासकों के अभिलेख इस मंदिर से प्राप्त किए हुए हैं या ताम्रपत्र प्राप्त हुए इस मंदिर से संबंधित। तो इससे लगाया जा सकता है कि ये मंदिर कुमाऊं में या चंद शासन में बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान रखता था। तो ये थे हमारे आज के शब्द। देखिए दोस्तों, जुड़े रहिए। धन्यवाद।